चानक के निती का चैप्टर टू जूट बोलना, साहस, शलकपट, मुर्खता, अत्यंद लोग, अपवित्रता और निर्दैता ये इस्त्री के स्वभाविक दोस हैं अर्थात, इस्त्रियों में ये प्रवर्ती जन्म से ही होती है वे अपने दुसाहस में कोई भी ऐसा काम कर सकती हैं जिस पर भरुसा नहीं किया जा सकता भोजबर्दात, भोजान, सक्ती, रती सक्ती, सुन्दर इस्त्री, व्यभाव तथा दान सक्ती ये सब सुक किसी अतल्प, तपस्या का फल नहीं अर्थात सुन्दर खाने पिने की वस्तु मिले और जीवन के अंधर तक खाने पचाने की सक्ती बनी रहे इस्ट्री की संभोग के इच्छा बनी रहे आदत भी हो ये सारे सुक किसी भागे साली को ही मिलते हैं पुरव जन्ह में जो अखंड तपस्या किया होता है पुत्र वही है जो पिता का भथ हो, पिता वही है जो पोशक हो, मित्र वही है जो विश्वास पात्र हो, तथा पत्नी वही है जो हिर्दय को आनंदित करे पीट पीछे काम बिगड़ने वाले तथा सामने प्रियपोलने वाले ऐसे मित्र को मुँपर दूद रखे हुए विश्क के घड़े के समान त्याग देना चाहिए मन में सोचे हुए कारे को मुन से बाहर नहीं निकलना चाहिए मंत्र के समान गुप्त रखना चाहिए और उसकी रच्छा करनी चाहिए गुप्त रखकर ही उस काम को करना भी चाहिए मुर्खता कश्ट है योवन भी कश्ट है किम्तु दूसरों के घर में रहना कश्टों का भी कश्ट है नपरतेक परवत पर मड़ी प्राप्त होती है नपरतेक हाथों के मस्तक से मुक्त मड़ी प्राप्त होती है संसार में मनुश्य की कमी न होने पर भी साधो पूरु सब जगह नहीं मिलते इसी प्रकार सभी वनों में चंदन के वृच्छ व प्लब्द नहीं होते बुद्धिमान लोगों को कर्तव्य है कि पुत्र को शदा अनेक प्रकार से सदाचार की सिच्छा दे नितिक सदाचारी पुत्र ही कुल में पूजे जाते हैं अर्थात पिता का सबसे बड़ा करतव है कि पुत्र को अच्छी सिच्छा दे सिच्छा केवल विद्याले में ही नहीं होती अच्छे आचरन हो व्यभार की सिच्छा देना पिता का पावन करतव है अच्छे आचरान वाले पुत्र को ही अपने कुल का नाम उचा करते हैं नितिग और सील सम्पुत्र ही कुल में सम्मान पाते हैं बच्चों को न पढ़ाने वाली माता सत्रू हो तथा पिता बैरी के समान होते हैं बिना पढ़ा व्यक्ति पढ़े लोगों के बीच में हसी के पात्र होता है। अधिक लाड़ से अनेक दोस्त था ताड़न से गुड़ आते हैं। इसलिए पुत्र को सिस्य को लालन नहीं ताड़ने की अवश्यक्ता होती है। प्रिक्ति की चाहिए की वकिसी एक स्लोक या आधे या उससे भी आधे अथवा एक अच्छर काही यह सही मनन करें। मनन यानि अध्यन, दान, आधी कारे करनते हुए दिन की सार्थक करना चाहिए। प्रियतम वपत्नी, शेव योग, स्वजनों से अपमान होना, रिण का नचुका पाना, दुष्ट राजा की सेवा, दरिदर्ता और धूर्त लोगों की सभा, ये बाते बिना अगनी के ही सरीट को जला देती है। तेज बहाव वाली नदी के किनारे लगाने वाले ब्रिच, दूसरों के घर में रहने वाली श्त्री, मंत्रियों के बिना राजा, लोग, ये सभी सिस्त्र के नश्ट हो जाते हैं। पुस्तक और इस तरी दूसरे के हाथों में चली गई, तो गवाई गई ही समझें, यदि दैव योग से वापस लोड भी आती है, तो उसकी दसा नश्ट, ब्रश्ट और मदित रूप से ही होती है। विद्या ही ब्रामणों का बल है, राजा का बल सेना है, वैश्व का बल धन तथा सेवा करना सुद्रों का बल है। यह प्रकृती का नियम है कि पुरुष के निर्धन हो जाने पर वेश्ट उस पुरुष को त्याग देती है, प्रजा सक्तिहिन राजा को और पच्छी फलहिन उरिच को त्याग देते हैं, इसी प्रकार भोजन कर लेने पर अथिती घर को छोड़ देता है। दच्छीडा लेल लेने पर ब्रामण यजमान को छोड़ देते हैं, विद्या प्राप्त कर लेने पर स्विस गुरु को छोड़ देते हैं और वन में आग लग जाने पर वन के पसु उस वन को त्याग देते हैं। दुराचारी दुष्ट सभाव वाला बिना किसी कारण दूसरों को हाने पहुचाने वाला रथा दुष्ट व्यक्ति के से मित्ता रखने वाला स्रेष्ट पुरुष्भी सिग्र ही नश्थ हो जाता है क्योंकि संगती का प्रभाव पढ़ जाता है। समान स्तरवालों से ही मित्ता सोभा देती है। सेवा राजा की सोभा देती है। वैश का वैपार करना सोभा देता है। सुभिस्त्री घर को ही सोभा देती है। जिन्होंने चाण किनीती का चैप्टर वन नहीं देखा है उपर में लिंक आ रही होगी उस पे जाकर देख सकते हैं